मुकेश अम्बानी आखिर क्यों है अपनी पत्नी नीता अम्बानी से परेशान? अम्बानी परिवार की बहू के यह काले कारणामे जो आपने कभी नहीं सुने होंगे, आज हम आपको बताएंगे. मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी से लेकर उनकी बहुव तक के ऐसे काले सच जिन पर से आज तक पर्दा नहीं उठाया गया है नीता अंबानी की लाइफस्टाइल देखकर आपका दिमाग चकरा जाएगा औरत और नीता, अंबानी की दोनों बहुएं स्लोका और राधिका भी किसी से कम नहीं है तो आए जानते हैं अंबानी परिवार की सभी बहु के काले कारनामों के बारे में और उनकी बहुएं कितना अमीर है इस बारे में भी आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अन्बानी खांदान की बड़ी बहु के नाम से मशहूर श्लोका मेहता किसी पहचान की मोहताज नहीं है 11 जुलाई 1990 के दिन मुंबई में जन्मी श्लोका चांदी का चम्मच लेकर ही पैदा हुई थी इसका मतलब ये है कि अमबानी परिवार की बहु बनने से पहले भी श्लोका पैसों में खेलती थी श्लोका का नाम सुर्खियों में उस वक्त आया था जब उनका रिष्टा मुकेश अमबानी के बड़े बेटे आकाश अमबानी के साथ जुड़ा था वैसे श्लोका भी कम रईस खांदान से तालुक नहीं रखती हैं दरसल उनके पिता रसेल महतादेश के जाने माने हीरा कारोबारी हैं वह रोजी ब्लू डाइमंड्स के ओनर और सीयों हैं इतने बड़े घराने से तालुक होने के बाद भी श्लोका का नाम आकाश अंबानी के साथ शादी की खबरों के बाद सुर्खियों में आया था बता दें कि श्लोका पढ़ाई लिखाई के मामले में भी काफी अच्छी रही वहीं London School of Economics and Political Science से मास्टर्स की डिगरी हासिल की पढ़ाई लिखाई पूरी करने के बाद श्लोका भारत लौट आई और अपने पिता की कंपनी में अहम जिम्मेदारी संभाली इसके अलावा वह Connect4 की को-फाउंडर भी है अब बात करें होने वाली छोटी बहु की अंबानी परिवार में अनंत अंबानी की मंगेतर राधिका जो छोटी बहु बन कर आएंगी उनके बारे में तो एनकोर हेल्थ केयर की CEO विरेन मर्चेंट और शीला मर्चेंट की इकलौती बेटी है राधिका जो की काफी पेशेवर है, टैलेंटेड है, क्लासिकल डांसर है और साथ-साथ में बहुत ही ज्यादा ग्लैमरस है बॉलिवुड एक्ट्रेस की तरह ही वो जिंदगी जीती है और अर्बों रुप्ये की वो पहले से ही मालकिन है बात की जाए नीता अंबानी के बारे में तो नीता अंबानी को कौन नहीं जानता मुकेश अंबानी के परिवार में नीता के बारे में कहा जाता है कि वो भी काफी टैलेंटेड है अम्बानी परिवार की बहू बनने से पहले से ही नीता अम्बानी ने एजुकेशन के मामले में गुंबई के नरसी मोंजी कॉलेज ओफ कॉमर्स एंड एकोनॉमिक्स से ग्रैजुएशन किया और प्रोफेशनल भारत नाटियम की टीजर भी वो रही है साथ में उन्होंने पहले से ही टीचिंग का प्रोफेशन जोड़िज कर रखा था अपनी लाइफ में इसके अलावा हम आपको बताना चाहेंगे खास तोर पर श्लोका के खूबसूरती के बारे में तो नीता आज भी अपनी बहूं से कम खूबसूरत नहीं नजर आती टीना अंबानी की बात करें तो टीना अंबानी के बारे में कौन नहीं जानता कि बॉलिवुड में उन्होंने एक से बढ़कर एक फिल्में की और अम्बानी परिवार की बहू बनने के बाद टीना अम्बानी ने बॉलिवुड से दूरियां बना ली अब बात करते हैं टीना अम्बानी की बहू के बारे में जी हाँ, कृषा के बारे में बात कर लेते हैं, तो कृषा भी काफी खूबसूरत है, ये कहना गलत नहीं होगा, जी हाँ, कृषा की आप सोशल मीडिया पर तस्वीरें देख सकते हैं, कितनी ग्लैमरस है, वो कितनी फिट है, वो अपनी सास, कृषा से भी ज्यादा वो खुश मिजाज नजर आती है तो ये थी अमबानी परिवार की रईस बहुए क्या आप इनके बारे में जानते थे हमें कमेंट करके बताएगे